स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपका अपने ही चैनल में। इस वीडियो में आपको मैं कवर करूंगा जो कि जीएल कैसे जीता जाए और छः टीम से हम लोग कैसे जीएल को विन कर सकते हैं, कौन-कौन से फार्मूलाज को लगा के हम लोग जीएल विन कर सकते हैं। और मैं तीन टिप्स बताऊंगा। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़िंदगी के पाँच मिनट इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर दें। अगर इस वीडियो को अगर आप पाँच मिनट देते हैं तो आप ज़रूर, मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर से ज़रूर जीतेंगे। दस दिन, पाँच दिन, बारह दिन, तेरह दिन ज़रूर से ज़रूर जीतेंगे। लेकिन अगर आप इसे आईपीएल में देख रहे हैं या फिर कुछ भी में देख रहे हैं तो आप इसे ज़रूर भी जीतेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करेंगे। हमने भी बहुत सारे जीएल्स जीती है, आप जाकर आईडी को मेरा देख सकते हैं। और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। बस सब्सक्राइब सब्सक्राइब से मतलब नहीं, आप लास्ट में वीडियो देख कर जाना, तभी लाइक कमेंट शेयर करना। चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है TELEGRAM चैनल का, वहाँ पर जल्दी से ज्वाइन हो जाइएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो नोट्स यहाँ पे तैयार किया है hundred percent GL winning tips का। सबसे पहले टिप्स नंबर वन की ओर चलेंगे, उसमें आपको मैं अच्छे तरीके से बस इस वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से गौर से आप ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। टोटल प्लेयर मतलब कि बाईस प्लेयर होते हैं, ग्यारह ग्यारह प्लेयर होते हैं। उसके साथ साथ सिलेक्शन परसेंटेज पे आपको ध्यान देना है। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिलेक्शन परसेंटेज है सत्तर से नब्बे परसेंटेज वाले, सत्तर से नब्बे परसेंट वाले को चार प्लेयर को चूज करना है। सिलेक्शन परसेंटेज पचास से सत्तर वाले को दो प्लेयर को पिक करना है। सिलेक्शन परसेंटेज तीस से पचास वाले को तीन प्लेयर को पिक करना है। और सिलेक्शन परसेंटेज एक से तीस वाले को दो प्लेयर को पिक करना है। यानी कि आपको मैं सीधा सीधा कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक से लेकर पचास में आप पाँच से छः प्लेयर को ज़रूर से ज़रूर पिक करना, क्योंकि जीएल वही जिताता है। और आपको मैं इसमें बताऊंगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन का भी जो एक मैं आपको बताऊंगा, वो भी आप वीडियो जाकर देख लेना। देखिए इस जो ये है यहाँ पे एक से पचास परसेंटेज वाले का बहुत ही ज़्यादा जीतने, मतलब कि ग्रैंड लीग में आप देख देखिएगा। चलिए हम सबसे पहले कोई मैच ओपन करके दिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पे आप देखिए, मैंने यहाँ पे जो एक मैच ओपन किया है, मैं कोई भी रैंडमली आप मैच उठाकर देख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए जो मतलब कि मैं यहाँ पे पॉइंट्स की मतलब जो जो टॉप प्लेयर हैं वो ग्यारह में आते हैं, वो भी ड्रीम ड्रीम टीम में आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सिलेक्शन परसेंटेज को दिखाना चाहता हूँ, पचास परसेंटेज, पचपन परसेंटेज, सड़सठ परसेंटेज, फिर उसके बाद यहाँ पे आप देखिए पचास परसेंटेज, इक्कीस परसेंटेज, अठारह परसेंटेज। मैं यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि एक से लेके पचास के बीच में आपको छः प्लेयर हर मैच में देखेंगे ही। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जो डीटी में ये भी है तो यहाँ से चार परसेंटेज, ये एक हो गया, यहाँ से दो हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं ये तीन हो गए, फिर उसके बाद यहाँ से
इनको भी मान सकते हैं चार पाँच, और फिर उसके बाद ऊपर हैं, मतलब कि यहाँ पे 90% कंफर्म है कि पाँच से छः प्लेयर एक से पचास परसेंट के बीच वाले होंगे ही। अब चलिए हम लोग अपने जो कि हम समझ रहे थे वहाँ पे चलते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए फ्लॉप हुए प्लेयर पे रिस्क लेना है। जो भी प्लेयर फ्लॉप हुआ है, फ्लॉप लास्ट मैचेस मतलब लास्ट दो तीन मैचेस से नहीं चल रहा है, जैसे कि वेंकटेश अय्यर मतलब इस आईपीएल में नहीं चल रहे थे और लास्ट में उन्होंने कुछ पिकअप पकड़ा था, तो उस पिकअप पकड़ने वाले मैच में उनको रिस्क लेना बहुत ही ज़रूरी था और आपको उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन चुनना बेहद ही इंपॉर्टेंट था। तो आपको वहाँ पे बीस से पचास परसेंटेज वाले पे कैप्टन वाइस कैप्टन का रिस्क लेना है, जो कि आपको उन पे भरोसा है, उनके पास काबिलियत है, बस उन थोड़े थोड़े लक फैक्ट मतलब कि लक फैक्टर के चलते वो मतलब नहीं अच्छे कर पा रहे हैं, उनको आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। अब दूसरी टिप्स की ओर चलते हैं। टीम कहीं लगाइए तो आपको TELEGRAM पे मैं छः grand league की टीम्स मैं देता हूँ, उसमें आप एक से दो चेंजेस कर सकते हैं, आपको बना बनाया हुआ टीम्स मिलेगा। सबसे पहले आप TELEGRAM में आइएगा, आपको फ्री में ऐसा टीम्स कोई कहीं नहीं देगा। आप TELEGRAM में आइएगा, सर्च कीजिएगा King Fantasy Tips और तिरसठ सौ मेंबर्स मिलेंगे। ये जो तिरसठ सौ मेंबर्स हैं, ये तिरसठ सौ इकतीस मेंबर्स मिलेंगे। आपको यहाँ पे आना है। आप देखिए छः grand league की टीम्स आपको हर मैचेज में आपको मिल जाती है बीस मिनट पहले। कोई भी मैचेज हो आपको छः grand league की टीम्स आपको बीस मिनट पहले मिल जाती है। तो आपको बस इसमें कुछ नहीं करना है, अपने हिसाब से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन अरेंज कर लेना है या फिर अपने से टीम के सेलेक्ट कर लेना है। और फिर उसके बाद चलिए अब हम थर्ड टिप्स की ओर चलते हैं, जो कि थर्ड और सबसे इम्पोर्टेंट, बहुत ही बहुत ही मतलब कि अगर आपको इसमें बने रहना है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपने अगर अभी तक TELEGRAM चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाइए, TELEGRAM चैनल ज्वाइन हो जाइए या फिर सर्च कीजिए King Fantasy Tips और तिरसठ सौ मेंबर होगा वो चैनल मतलब ज्वाइन कीजिए। और इसके साथ साथ आपको मैं बता दूं कि आपको अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, अगर ये वीडियो अभी तक अच्छा आपको लग रहा होगा तब। मैं यहाँ पे जोर ज़बरदस्ती नहीं कर रहा हूँ। यहाँ से पिच रिपोर्ट्स की मैं बात करूँ, जो कि देखिए टिप्स नंबर थ्री में आपको रिसेंट के पिच रिपोर्ट्स, जो कि लगातार तीन मैचेज में क्या हो रहा है, हमसे हमको उससे मतलब है। इस पिच पे लगातार तीन मैचेज में क्या घट रहा है, कौन अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है प्लेयर, मतलब कि अगर कोई भी आप देख सकते होंगे कि लगातार कोई बॉलिंग इस आईपीएल में सब टॉस जीतकर बॉलिंग ले रहे थे, लेकिन कोई कोई जो प्लेयर थे वो बॉल बैटिंग भी लिए थे कोई कोई टीम, लेकिन वो बैटिंग इसलिए लिए थे कि उनको दो प्लस दो सौ प्लस रन स्कोर भी किए थे जिसने पहले बैटिंग लिया था टॉस जीत के। और फिर उसके बाद प्रोबेबिलिटी देखना है कि वो टॉस जीतने के बाद क्या लेता है। अगर बॉलिंग लेता है तो वो रन्स रोकने की कोशिश करेगा और बैटिंग लेता है तो वो उस पिच पे उसको पिच को देखना है कि यह पिच किसको सपोर्ट करती है। अगर लगातार तीन पिछले तीन मैचेस से वो बैटिंग को सपोर्ट कर रही है, पिछले दो पिछले दो तीन मैचेज में दो मैचेज को भी बैटिंग को सपोर्ट कर रही है, तो आपको बैटिंग के साथ जाना है। फिर उसके बाद आपको टॉस देखना है, मतलब कि टॉस देखने का मतलब ये नहीं कि देखिए टॉस जब होता है उस समय आपको बताया जाता है, मतलब कि जो होता है टॉस होने के बाद उस समय बताया जाता है कि ये पिच में नमी है, ये है नम, अगर नमी है तो उस पिच पे रन्स कम ही जाएंगे, इस पिच पे घास है, ऐसे है, मतलब कि अगर पिच फ्लैट होगा तो आपको ज़्यादा रन्स जाएंगे ही। उसके बाद फिर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आपको मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताऊँ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो चीज़ है जो कि देखिए, मान लीजिए कि कोई टीम से, उस टीम पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये मैच जीतना ही है। अगर ये मैच जीतना है तो अगर वो टॉस जीत कर बैटिंग लेता है तो आप समझ लेना कि वो 200 प्लस रन्स का टारगेट कर रहा है और वो अचीव भी करेगा। अगर वो टीम्स अच्छे मेंटलिटी से खेलती है तो वो 200 प्लस रन्स भी स्कोर करेंगे। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि हमको चार मैचेज में चारों जीतना है, चार मैचेज में तीन जीतना है, तो हमको मतलब 200 प्लस रन्स अगर बैटिंग लेगी तो वो उसको जीतना है, तो उसके ही फेवर में रन्स मतलब कि टीम्स ज़्यादा क्रिएट करने की कोशिश करें। और अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो वहाँ पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही साथ आपको मैं बता दूँ कि आपने अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाइए, बिना देरी करते हुए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइए, King Fantasy Tips. और यहाँ पे आप लिंक भी देख सकते हैं, ये, ये है ओरिजिनल लिंक्स जो कि King Fantasy Tips by Shubhraj। और कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। और यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद। और यहाँ से इस वीडियो को देखे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इस वीडियो को बिना लाइक किए हुए मत जाइएगा और दोस्तों के पास ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for loving supporting guys, love you all. और मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।